हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SSC exam preparation में। मैं हूं अर्चिता नयन और आपके सामने फिर से हाजिर हो चुकी हूं percentage के क्वेश्चंस के साथ। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसा कि आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, कह रहा है यदि ए से सी से 50% बड़ा हो, कह रहा है अगर ए सी से 50% बड़ा हो और बी सी से 25% बड़ा हो तो हमसे पूछ रहा है ए बी से कितने प्रतिशत बड़ा होगा, ये हमें निकालना है। आपको यहाँ पे बोला क्या कि ए सी से 50% और बी सी से 25% बड़ा है, तो आप हमें बताओ ए बी से कितने प्रतिशत बड़ा होगा, यही आपका यहाँ पे क्वेश्चन होगा। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे बनाएंगे। यहाँ पे बात कर रहा है तीन लोगों की, किस कितने लोगों की, तो तीन लोगों की, ए बी और सी, तीन लोग हैं यहाँ पे। लेकिन इसमें आपको एक चीज ध्यान देना है, आपको बोला है ए सी से 50% बड़ा है और बी के बारे में भी बोला है कि बी सी से ही पचास पच्चीस प्रतिशत बड़ा है। तो सबसे इजी हमारे लिए यहाँ पे क्या होगा कि हम मान लेते हैं कि सी के लिए कुछ नंबर मान लेते हैं। तो हमने माना कि सी 100 है, बिकॉज सभी का कंपेरिजन तो सी से ही किया है, तो अगर हम सी मान लेंगे तो ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा ईजी होने वाला है। हमने मान लिया कि सी 100 है, कह रहा है ए सी से 50% बड़ा है, तो 100 से 50% ज्यादा, यानी कि 100 का 50% हो गया 50, तो 150, यानी ए कितना होगा तो 150 होगा। कह रहा है बी सी से 25% बड़ा है तो 100 का 25% 25, और कह रहा है सी से 25% बड़ा है तो 100 प्लस 25, यानी कि आपका हो जाएगा कितना, तो 125। इतना हमें अब सभी नंबर्स पता चल गए हैं। हमसे पूछ रहा है कि आप बताओ हमें ए बी से कितना प्रतिशत बड़ा होगा, तो हमारे पास सभी नंबर्स यहाँ पे तैयार हो गए 100, 125, 150। तो हम अगर यहाँ पे पता करना चाहें कि ए बी से कितने प्रतिशत बड़ा होगा, तो यह कितना बड़ा है ए बी से, तो 25 बड़ा है। अगर percentage की बात करें तो आप ध्यान रखो, जिससे बोले उसे हम नीचे लिखेंगे, तो 125 नीचे, और कितना बड़ा है तो 25 बड़ा है, तो 25 ऊपर लिख दिया हमने, मल्टीप्लाई बाई आपका हो गया कितना, तो 100। अब हम आसानी से इसे कैलकुलेट कर सकते हैं, 5 टाइम्स एंड यहाँ 20 टाइम्स, तो हमारा हो गया कितना, तो 20% यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 के साथ चला गया। तो बस आपको यही सारी चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि जिससे बोले उसे हम सबसे पहले 100 मान लेंगे ताकि हमारे लिए कैलकुलेशन इजी हो जाए। उसके बाद अगर पूछे ए बी से कितने प्रतिशत बड़ा है तो बी को हम नीचे लिखेंगे, ना कि ए को, और ये हमारा डिफरेंस 25 था, आसानी से आ गया 20%। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है। कह रहे 400 लीटर तेल का एक कंटेनर है, उसमें रिसाव होने के कारण 8% का नुकसान हुआ। 400 लीटर तेल के कंटेनर में रिसाव हो गया जिसके कारण आठ प्रतिशत का नुकसान हो गया। तो कंटेनर में कितना तेल बचा है, यह आपसे पूछ रहा है। जल्दी से जल्दी इसके आंसर्स आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, बिकॉज इस तरीके के अपने आपको पहले बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए हैं। तो जिन लोगों ने हमारे प्रीवियस पार्ट नहीं देखे हैं तो वो हमारे प्रीवियस पार्ट जरूर देखें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एसएससी की जो प्रीवियस ईयर की किरण की बुक आती है, हम वहाँ पे से सभी क्वेश्चन आपको करवाने की कोशिश कर रहे हैं टाइप बाय टाइप। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं कि मैं आपको बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन करवा रही हूँ, तो शुरू से लेके हमें वहाँ तक जाना है ताकि बेसिक से आपको अब तक जाया जा सके, तो अच्छे तरीके से समझ में आ सके। बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो भी पढ़ने के लिए शुरुआत किए होंगे, उन लोगों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। साथ ही साथ जो लोग अभी पढ़ रहे हैं उनके लिए प्रैक्टिस भी हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है 400 लीटर तेल का कंटेनर है, उसमें रिसाव होने के कारण आठ प्रतिशत का नुकसान हो गया है। तो सिंपली यहाँ पे हम क्या करेंगे, 400 लीटर तेल के कंटेनर में अगर आठ प्रतिशत का नुकसान हो गया तो हमारे पास बचा कितना, तो 92 परसेंट, तो मल्टीप्लाई बाय 92 डिवाइडेड बाय 100। ओवरऑल ये हमारा कितना आ गया, तो तीन सौ अड़सठ लीटर आ गया। ऑप्शन नंबर दो। आपने देखा ये कितना ज्यादा इजी क्वेश्चन था। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहे एक कॉलेज में 40 प्रतिशत छात्रों को ग्रुप ए दिया गया। कॉलेज में ग्रुप्स बांटे गए जिसमें 40 प्रतिशत छात्रों को ग्रुप ए दे दिया गया और उसके बाद जो शेष बचे उसमें से 75 प्रतिशत को ग्रुप बी दे दिया गया और जो शेष 12 छात्र बचे उन्हें ग्रुप सी दे दिया गया। यानी 40 प्रतिशत को पहले ग्रुप ए दे दिया, लेकिन उसके बाद जो शेष बचे उसमें से 75 परसेंट को उसने ग्रुप बी दिया और जो बचे वो उनकी संख्या वो बता रहा है कि 12 है। तो हमसे पूछ रहा है कि कितने लोगों ने वहां पे फॉर्म फिलअप किए थे, ये आपसे पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम मान लेंगे टोटल कितने छात्र थे, तो 100 थे। percentage हो या प्रॉफिट एंड लॉस, सबसे इजी होगा आपके लिए 100 मानना। हमने मान लिया कि टोटल छात्र हैं 100। कह रहा है कि इसमें से 40 प्रतिशत को ग्रुप ए दे दिया। अगर 40 प्रतिशत को ग्रुप ए दे दिया गया तो 100 का 40 परसेंट आपका हो गया 40, और शेष जो बचे तो शेष हमारे पास कितने बच गए, तो 60। तो शेष जो बचे उसके 75 परसेंट को ग्रुप बी मिला, तो 60 का 75 परसेंट को ग्रुप में बी मिला होगा, तो 60 मल्टीप्लाई बाय 75 डिवाइडेड बाय 100, पंद्रह चौका साठ यहाँ पे हो गया, तो यहाँ पे हमने कर दिया 15, और ये हमारा कितना हो गया, तो 25 चौका 100 और 25 तिया 75, यानी कि कितने छात्र हो गए, तो 45 छात्र। ग्रुप बी में 45 छात्र हो गए। अब आप देखो टोटल छात्र है 100, जिसमें से हमने कितने स्टूडेंट्स को काउंट कर दिया, तो 40 प्लस 45 यानी 85 स्टूडेंट्स तो हमने पता कर लिया। तो रिमेनिंग सी ग्रुप के लिए हमारे पास बचे 15 स्टूडेंट। बट आपका क्वेश्चन कर रहा है कि शेष सी के लिए कितने बचे हैं, तो 12 स्टूडेंट, यानी कि 12 यूनिट जो है, सॉरी 15 यूनिट जो है वो किसके बराबर है, तो 15 के बराबर है।
तो हमसे पूछ रहा है कि ग्रुप के लिए आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या कितनी है। हमने माना था 100 यूनिट है, तो अगर 15 यूनिट 12 के बराबर होगा तो 100 यूनिट किसके बराबर होगा, तो 12 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइडेड बाय 15, चार तिया है बारह और ये हमारा यहाँ पे चार तिया है बारह हमने कर दिया और पाँच तिया है पंद्रह, ट्वेंटी टाइम्स, तो टोटल छात्रों की संख्या हो गई 80। Option number three. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है या फिर आपको हमारे चैनल से कोई भी कंप्लेंट्स हैं, आपको हमारे चैनल में कोई और सजेशंस देने हैं कि हमें ये सुधार करना चाहिए, वो सभी चीज़ें आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर उसके लिए हमने आपके लिए इंस्टा अकाउंट भी बनाया है, आप वहाँ पर जाके हमें पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम है, आपको कौन सी चीज़ें नहीं पसंद आई, कौन सी चीज़ें नहीं समझ में आई, या फिर आपको नेक्स्ट चैप्टर क्या पढ़ना है, आपको कौन से चैप्टर्स में प्रॉब्लम है, ये सारे चीज़ें। इसके अलावा हमने यहाँ पे आपके लिए एक वेबसाइट भी क्रिएट किया है जिसमें हम टेस्ट सीरीज लगवाते हैं, तो आप उस टेस्ट सीरीज को ज़रूर ज्वाइन करो और उसमें से जो भी आपको चैप्टर्स में प्रॉब्लम आते हैं वह भी आप हमें कमेंट या मैसेज कर सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहे कि एक डिब्बे में सौ नीले गोले हैं। आपको एक डिब्बे में तीन कलर के गोलों की बात की गई जिसमें कहा गया कि सौ नीला गोला है, पचास लाल गोला है और पचास काले गोले हैं। अब यहाँ तक तो हमें पता चल गया कि कौन-कौन कलर के कितने गोले हैं। चलिए उसे एक पल के लिए यहाँ पर हम लिख देते हैं। ब्लू कलर की आपकी बोली कि 100 गोले हैं, जबकि रेड कलर का उसने बोला कि 50 गोले हैं और ब्लैक कलर का उसने बोला कितने गोले हैं, तो 50 ही गोले हैं। अब कह रहे हैं आपको कि इसमें 25% नीले गोलों को निकाल दिया गया, 25% नीले गोलों को निकाल दिया और पच्चीस प्रति-, पचास प्रतिशत लाल गोल भी निकाल दिए। तब हमसे पूछ रहे हैं काले गोलों का प्रतिशत कितना होगा, तो चलिए देखते हैं। अब अगर हम देखें ब्लू कलर का हंड्रेड गोला है जिसमें से पच्चीस प्रतिशत क्या हुआ, तो निकाल लिए गए। तो अगर पच्चीस प्रतिशत निकाल लिए गए तो हमारे पास बचे कितने, तो पचहत्तर प्रतिशत। तो हंड्रेड का सेवेंटी फाइव परसेंट यानी कि सेवेंटी फाइव, हमारे पास बचे हैं पचहत्तर गोले। किस कलर के, तो ब्लू कलर के। पचास प्रतिशत लाल निकाल गए तो पचास प्रतिशत मतलब आधा, तो पचास का आधा पच्चीस, पच्चीस निकाला गया, पच्चीस हमारे पास बचा होगा तो रेड कलर का पच्चीस बचा। जबकि ब्लैक कलर में कोई भी चेंजिंग नहीं आई, ब्लैक फिर से हमारे पास पचास ही रहा। अब अगर हम इन सारे को जोड़ दें यहाँ पे पचहत्तर, पच्चीस और पचास, तो हमारे पास ओवरऑल कितनी हो रही है, तो 150 गोले हो रहे हैं। हमसे पूछ रहा है इन 150 गोलों में आप काले गोलों का प्रतिशत निकालो, तो ये हमारा हो जाएगा 50 डिवाइडेड बाय 150 मल्टीप्लाई बाय 100। तो यहाँ पे हमारा हो गया 100 डिवाइडेड बाय 3 परसेंट, जिसे हम एक तरीके से बोलते हैं thirty three and one by three percent, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थ्री के साथ चला गया। तो अभी के लिए बस इतना ही। ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Then bye and thanks for watching this video.